सांसत संजय सेट ने किंद्रिय बजट को जन्विश्वास का बजट बताया है सांसत ने कहा कि देश के विकाश को कई नई गती प्रदान करने वाला ये बजट होगा इससे अब तक चल रही विकास योजनाओं में और भी गती आएगा देखें संजय सेट जी है इस बजट को किस तरह से देखते हैं ये जो बजट है ये आगामी 25 साल का बजट है कि जब भारत अपने अज़ादी की सवीवास्कात मना रहा है तब को ध्यान में रखते ही हो बजट है और ये बजट भारत को आठम engageर बनने वाला और ये बजट कह सकते हैं कि भारत को जिस तीजध करी चाम चेंब जब बास्चास बनाने वाला अब आप देखो तो एकोनोमिक ग्रोट 9.2 परसंट यह किसी ने कलपना नहीं की थी किसानों के लिए MSP के लिए 2.7 करोड रुपीज रखा गया फिर उनके लिए अलग पैकेज की विवस्था की 400 वंदे मातरों भारत ट्रेंड 100 गती एक्सप्रेस और उस पर सबसे बड़ी बात जो लगातार यह बात आती थी कि ना राज जी और केंद्र के बीच में कुछ आपस में सामंजस यह तो वह सामंजस भी रखा गया कि आगामी 50 साल तक एक लाख करोड रुपय का फंड जिनरेट किया गया जो आपको इंट्रेस्ट फ्री लोन होगा हर छेत्र में 25,000 किलोमेटर सडक का नि एक करोड़ चालीस लाख मनें इतना बड़ा एक 1.40 क्रोड जीरो क्रोड जीस्ट क्लेक्शन रेंद मोदरी के न्यत्यूत्र में जो देश आगे बढ़ रहा चाहा सेना के छेत्र में हो चाहे आप देख लोग फॉर्मिंग छेत्र में हो किसी छेत्र में चले जाओ अब आप दुनिया के संपन राश्ट से मुकाबला कर रहा है अब आपको आगे जाना है आगे के सोच रखना है तभी देश आज इतनी बड़ी एकनोमिक वाला देश बन गया इतनी बड़ी अर्थ विवस्ता वाला देश बन गया जहां एकनोमिक ग्रोथ 9.2 परसेंट इतना बड़ अजादी की जब सभी वर्सगाट मनाएंगे जब दुनिया का बेताज बाश्या होगा भारत तब का बजट ये 25 साल की को देखने के लिए बजट चाहे रोजगार में हो चाहे आत्म निरवर भारत तहट 16 लाक रोजगार चाहे मेक इंडिया के नहीं तहट 60 लाक रोजगार हर चेत्र में अब तो भारत विश्व गुरु के और बढ़ रहा है और आप देखो आप किसानों के लिए पैकेज की बात हो गई है उनकी MSP के लिए पैसा अलॉट हो गया है जल G1 मिशन के तहत हर घर में नल और आप देखो कि प्रधान मंत्री आवास कोई चेत्र चूटा दिलिशा केमरावन ससीग साथ अमर से निउच 11 भारत